भारत माता की बारत माता की इनकलाब बंडे बंडे आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया इतनी तप्ती धूब के अंदर इतनी देर से इतनी बड़ी संख्या में आप लोग मेरा इंतिजार कर रहे हैं मैं आपका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रियादा करना जाता हूँ जितने लोग इस वक टीवी में देख रहे हैं उन सब दर्शिकों का कावी में हैं तहीं दिल से शुक्रियादा करना जाता हूं सबको मेरा नमश्कार सबको मेरा प्रणाम दोस्तों सीधा जेल से मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूं आपके बीच में आके बहुत अच्छा लग रहा है पचास दिन के बाद अभी अभी मैं मेरी पत्नी भगवन्तमान साथ हम लोग कनौट प्लेस में हनुमान मंदिर में गयते हनुमान जी का अशिरवाद लिया उनके दर्शन किये फिर शिवजी के मंदिर गए शनी जी महाराज के पास गए उनका सब का अशिरवाद लिया बजरंग बली की खूब कृपा है हमारे उपर हमारी पार्टी के उपर देशवासियों के उपर उनी की क्रिपा से आज अचानक मैं आप लोगों के बीच में होने तो किसी को उमीद नहीं थी कि चुना के बीच में मैं जेल से बह लोगों के उपर और चमतकार हुआ और आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ दोस्तों हमारी आमाद्मी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खत्म करने में प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिये एक साथ अर्विन केजरीवाग्ट, मनीज सिसोधिया, संजे सिंग, सतिंदर जेन, बड़ी बड़ी पार्टी ओं के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाए पार्टी खतम हो जाते है आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिये, उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है, ये एक सोच है, जितना ये खतम करना चाते हैं, उतना ये बढ़ती जाती है उतना ये बढ़ती जाती है ये क्रश करना चाते हैं प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोदी जी से जो भी मिलने जाता है सबसे पहले वो केजरिवाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिनिट बात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मानते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए इनको कुछल दिया जाए ये ताना शाहिए अगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो आप देश को भविश्य दो आज आपकी सरकार है केंदर केंदर आप देश के लिए काम करोगे आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आम आदमी पार्टी को कुचल दो ये जंतंतर नहीं है ये इस देश की जंता प면 है इन्होंने आमादमी पार्टी को कुचलने में कोई कसर नी चोड़ी छोटे से लोग हैं हम छोटी सी पार्टी है 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रतारित नहीं किया गया जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी जी ने आम आद्मी पार्टी को प्रताड़ित करने की कोशिश किया। मेरको उन्होंने जेल भेज़ दिया। प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं, ने भष्टाचार से लड़ रहा हूं। तो देश के सबसे बड़े चोड उचक्के और डकायतों को अपनी पार्टी में शाम ngày कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे सटर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमियों को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को दिप्टी सीम बना देते हैं, किसी को मंत्री बना देते हैं और उनके सारे एडी और सीबिया के मामले खतम कर देते हैं और कहते हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोधी जी को कहना जाता हूँ ब्रष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरीवाल से सीखो प्रधान मंत्री जी ब्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरीवाल ने लड़ी है 2015 में जब दिल्ी में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक ओडियो मेरे पास किसी ने वाटसअप कर दिया उस ओडियो में मेरा मंत्री किसी तुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था अप लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया, जेल बेज दिया था, अपने मंत्री को. यह होती है, भ्रश्टा-چार के खिलाफ ल़ाई थी. पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री, मेरा एक मंत्री भ्रश्टा-چार में में यह को पता चला कि कि यो पैसे मांग रहा है वहाँ मान सहाब ने उसको किसी को भीपक्ष को नी पता था मेडिया को ने पता है हमने अपने मनत्री को उफा डिए उपा के जीन में देश के सारे चोर उचक मृत यह ङो अपनी सारे चोर चकोग को अपनी पार्टी में शामिल करके और एडी और सीबेया के सारे केस उनके रफा रफा करें, केजरी वाल को क्यों गिरफतार किया, केजरी वाल को गिरफतार करके उन्होंने एक मेसेज दिया है सारे देश को, कि अगर मैं केजरी वाल को गिरफतार कर सकता हू किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफ्तार कर सकता हूं एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हूँ है प्रधान नंत्री जीने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दो स्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निपता देंगे, उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे, उनको सबको निपताते जाएंगे, विपक्ष के अंदर आज इन्होंने मनीज सिसोधिया को जेल भेज दिया, संज इनों ने बेज़ दिया के पीछे पड़े हैं अगर यह चुनाव पीच जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के ऊपर थोड़े दिन के बाद मंता दीदी जेल में होंगी तेजसभी आदफ जेल में होगा स्टेलिन साफ जेल के अंदर होंगे पिनरे विजेन जेल के अ अदवाणीजी की राजनीती खतम कर दी इनोंगे मुर्ली मनवर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रह महाजन की सिवराज स् relyट जिश को अध्यपरदेश चुनाव जीते के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग्ग चोहान उसको मुख्य मंत्री नी बनाया उसकी रा अगर यह चुनाफ जीत गए मेरसे लिखवालत दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री बदल देंगे जोगी अधितनाथ की राजनीती खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे यही तानाशाही है दोस्तों वन नेशन वन लीडर यह चाहते हैं एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार पाँच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौके आए जब इस देश के ओपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड़ के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तखता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाहता है आज एक ताना शाह इस देश से लोक शाही खतम करना चाहता है मैं पूरे तनमन धन से लड़ रहा हूँ संघर्ष कर रहा हूँ उस ताना शाह के खिलाव 140 करोड लोगों का साथ चाहता हूँ मेरे अकेले के करने से नहीं होगा 140 आज मैं आप लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड लोगों से 140 करोड लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे काम करूँगा पुरे देश बर में गूमूँगा इस ताना शाही को रोकने के लिए दोस्तो जितनी मेरे अंदर ताकत है मेरे सब कुछ कुर्बान है देश के लिए मेरे तन मन धन सब कुछ कुर्बान है मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को दचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्ते अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना ये लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधान मंत्री कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूँ आपका प्रधान मंत्री कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केजरीवल क्या बात कर रहा है मोदी जी होगे नहीं मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे है बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले आडवानी जी को रिटायर किया गया उसके प्याद मोडली मरोर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोडी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजे बीजे पूछना चाता हूँ आपका प्रदानमंत्री का दावेदार कौन है। दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पे भी आऊंगा मैं। तो मैं लोगों को देश के लोगों को अगाग करना चाहता हूं। मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे। मोदी जी अमिच्छा को प्रदानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे। मैं पूछना चाहता हूं मोदी जी से और हमिच्छा जी से ये मोदी की गारंटी पूरी कौन करेगा। क्या हमिच्छा मोदी की गारंटी पूरी करेंगे। जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आउंगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब बीजेपी को वोट देने जाएं वो यह सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पे वोर्ट ने डिरैं आप अमिच्छा के नाम पे वोट आ आई अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझ के कहीं है वहां बैठके यही सोच रहा था 50 दिल से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले वे 20 घंटे हो गए इन 20 घंटों के अंदर भी मैंने रात भर में जंता से बात कर रहा था लोगों से फोम कर रहा था जात को आंधी आई दी पिछले 20 घंटे में मैंने जो बातचीत करी है कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सिफरोजिस्क से बात की जंता से बात की फोन पर लोगों से मेरा अपना आखनन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बन रही मोगी सरकार नहीं दोस्तों अगर मैं गलत हूं तो मेरे को बताना हर्याना में इनकी सीट कम हो रही है राजस्तान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिल्ली में कम हो रही है जिहार में कम हो रही है, महराश्टर में कम हो रही है, करनाटक में कम हो रही है, बंगाल में कम हो रही है, जारखंड में कम हो रही है, बढ़ का रही है, यूपी में कम हो रही है, बढ़ का रही है, बढ़ एक भी जगह इनकी सीटें नहीं बढ़ रही है, मेरा अपना मानना और सट्टा बजार में भी माभव वच्व चल रहा है इनकी 220 से 230 के बीच में सीट आ रहे हैं उससे जागा सीट नहीं बन रही है केंद्र में इंडिया गठवन्दन की सरकार बन रही है कि आम आद्मी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी आ दिल्ली को पूर्ण रज्ज दिलाएंगे बिद्नी का लगों का लगा दिल्ली का लगों का लगा गुजराट से आया हुआ भी अब दिल्ली के लोगों का एलजी होगा, दिल्ली के लोगों का विकास हो, एक और पॉइंट है, जब मैं जेल के अंदर था, तो कुछ लोगों ने यह मुद्दा उठाया, केजरिवाल सी एंपद से इस्तीफा क्यों नहीं देता, दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ, मैं अब मंत्री, मुख्य मंत्री, परदान मंत्री यह सब बन्ने नहीं आया, इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था, कमिशनर की नौकरी छोड़के दिल्ली की जुगियों के अंदर, एक नी, दो नी, तीन नी, दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर कांग किया है, सुन्दर नगरी और नंगरी दिल्ली की जुगियों के अंदर, असूलों के उपर 49 दिन के अंदर सीम पत्स से इस्तीफा दे दिया था एक चप्रासी की नौकरी कोई नी छोड़ता सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप सीम की कुर्सी को लाथ मार दी थी उननचेस दिन के अंदर मेरे लिए सिम पत्स इंपोर्टन नहीं है आज मैंने सिम पत्से इस्तीफा क्यूनें दिया जे जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में सबसे इतिहासिक बहूमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वो एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्य की सरकार 75 साल में नी जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के बाग जूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्ह राजनैतिक शड्यंत्र राचा केजेरी वाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजेरी वाल को स्तीफा देना पड़ेगा केजरी वाल की सरकार इंग?" उन्होंने ये शढ्डेंत्र रचाHHHH मैंने कम secret ऑ़ वी स्तिफानी डूबा। तुम अगर तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैड कई दो जनतंत्र जेल से चलाके दिखाएंगे दो सरकार भी जेल से चलाके दिखाएंगे, तुम्हारे ट्रैप में फसने वाले नहीं है ये अगर हेमन सुरेन साब को भी इस्तीफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए अगर हमने स्तीफा दे दिया ये तो बड़ा अच्छा है इनके लिए जिस राज्य के अंदर ये चुनाव हारेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार गिरा दो उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो क्यों खास कर मेरी मां बहने महिलाएं, बहुत रोई, कई उन्हें बहुत मन्यते मांगी, मैं सब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं, जिन लोगों ने अपनी दुआएं बेजी हैं, पूरी दुनिया भर से करोडों लोग आएं, देश खूब तरक्की करें, फले भूले आप सब लोग खूब खुश रहें, ऐसी मेरी प्रभू से इच्छा है, भारत माता की!